बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ bedsheet को फ्रिल करने का तरीका शेयर करूंगी। ये देखें, बेड पे मैंने bedsheet को बिछा लिया है। ये बेड की जो बैक साइड है वो बड़ी है, इसलिए मैं bedsheet को सिर्फ दो रुख पे फ्रिल करूंगी, यानी इसकी दोनों जो लंबाई वाली साइड हैं सिर्फ उसी साइड पे फ्रिल करनी है। इसके लिए मैंने bedsheet के साथ सेम कलर की सिलक ली है। ये एक फैंसी bedsheet है। अगर आप कॉटन की बना रही हैं तो फ्रिल के लिए कॉटन का कपड़ा इस्तेमाल करें। सबसे पहले बेड की जिस साइड पे हमने फ्रिल करनी है उस साइड की मेजरमेंट करते हैं। इसकी लेंथ हुई 75 इंच। अब हम इसकी जितनी लंबाई में हमने फ्रिल लगानी है, यानी नीचे की तरफ यहाँ से हम नाप करते हैं। ये हुआ हमारे पास 5 इंच। अब हम फ्रिल वाले कपड़े की cutting करते हैं। तो इसके लिए मैंने कपड़े की लंबाई को नाप करना है। bedsheet की लंबाई थी 75 इंच, तो हम फ्रिल की लंबाई को डबल कर लेंगे, यानी 75 को डबल करेंगे, वो बनेगा 150 इंच। हम 150 इंच लंबाई में और चौड़ाई में 5 इंच की cutting कर लेते हैं। ये मैंने इसकी चार पट्टियाँ बना ली हैं, तो चारों को cutting कर लेती हूँ। पट्टियाँ cutting होने के बाद इस तरह होंगी। ये इसकी मैंने 5 इंच चौड़ाई और लंबाई हमने इसकी डबल की है 150 इंच। अगर आप चुनट कम देना चाहती हैं तो कम कर सकती हैं। अब सबसे पहले हम फ्रिल की एक साइड को फोल्ड कर लेंगे, दूसरी साइड को क्योंकि हमने bedsheet के साथ अटैच करना है इसलिए हम फ्रिल की दूसरी साइड को फोल्ड नहीं करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर दें। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। साथ लगे बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये हम इसकी छोटी साइड को भी फोल्ड कर लेंगे। इसकी फोल्डिंग कंप्लीट हो गई है। फोल्डिंग ख्याल से करनी है, इसके धागे बाहर ना निकलें और सिलाइयाँ बिल्कुल सीधी हों।
अब bedsheet की बैक साइड को ऊपर की तरफ और फ्रंट साइड को नीचे की तरफ रखना है। अगर तो हमने bedsheet की तीन साइड पे फ्रिल करनी होती तो हम एक साइड से शुरू करके इसे तीनों साइड पे घुमाते। अब हम इसे दो साइड पे कर रहे हैं, इसलिए मैंने शुरू से पाँच इंच कपड़ा छोड़ दिया है। और यहाँ पे जो लेस वर्क हुआ है इसके ऊपर पक्का टांका लगाऊंगी। इसके बाद इसे थोड़े थोड़े फासले पे चुनट देते हुए इसकी फ्रिल बना लूँगी। ये चुनट हमने थोड़े थोड़े फासले पे देनी है। अगर आप चाहती हैं कि फ्रिल ज़्यादा बने, यानी इसमें बल वगैरह ज़्यादा हों, तो आप ज़्यादा इसका साइज़ बड़ा रख सकती हैं, इसमें चुनट ज़्यादा दे लें। लेकिन अगर आप इस तरह करेंगी तो ये भी बहुत प्यारी फ्रिल बनेगी। मैं ये फैंसी bedsheet पे फ्रिल लगा रही हूँ, इसके लिए मैंने ये सिल्क का कपड़ा लिया है। अगर आप कॉटन bedsheet बना रही हैं तो कॉटन का ही कपड़ा लें। अगर आपके पास घर में कोई प्लेन कपड़ा पड़ा है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकती हैं। ये सिलाई हमने एक पाँव के वक्फे पे लगानी है ताकि सिलाई नीचे ना उतरे। इसी तरह सिलाई लगाते हुए हम इसे मुकम्मल कर लेंगे। ये bedsheet की एक साइड है। सेम इसी पैटर्न से हम bedsheet की दूसरी साइड को भी बनाएंगे। ये बहुत ही आसान है, आप इसे ट्राई करके देखें। ऐसी bedsheet बिछी हुई बहुत प्यारी लगती है। इसके शुरू में हमने पाँच इंच कपड़ा छोड़ा था, अब हम इसके लास्ट में भी पाँच इंच कपड़ा छोड़ेंगे और यहाँ तक फ्रिल कंप्लीट कर लेंगे। ये कपड़ा हमने इसलिए छोड़ा है कि बेड की तकिए वाली साइड और उसकी जो बैक साइड है उस तरफ मैट्रेस के नीचे आ जाए। ये देखिए बहुत प्यारी फ्रिल बनी है, माशाल्लाह बहुत अच्छी लग रही है। आप इसे ट्राई करें। ये देखें, ये जो कपड़ा हमने पाँच इंच छोड़ा था ये इस तरह हम यहाँ से इसे कवर कर लेंगे। अगर आप bedsheet के तीन साइड पे फ्रिल करना चाहते हैं तो आप सेम इसी पैटर्न से कर सकते हैं। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलेंगे हम इस तरह की और नई वीडियोस के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।